हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर A.K.Singh और आज फिर हम CTET 2024 की तैयारी करेंगे। और CTET 2024 में क्या कर रहे हैं हम? CTET 2024 में हम CTET के मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक देख रहे हैं, यानी कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक देख रहे हैं। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स में आज का टॉपिक क्या है हमारा? आज का टॉपिक है हमारा श्रवण बाधित स्टूडेंट। ठीक है, यानी श्रवण बाधित स्टूडेंट के ऊपर क्वेश्चन आपको आता है और बच्चे कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कई बार इसे क्वेश्चन को गलत करते आए हैं, यानी कि वो कर देते हैं मौखिक, यानी कि मुंह से जो सुनता है वो मुंह से देखता है। बहुत सी जगह ये समझा जाता है कि क्या है वो जो होठों की जो बनावट है, यानी कि होठों की जो बनावट के द्वारा वो टीचर बोल रहा है उसे कहीं ना कहीं सुन लेगा, समझ लेगा, पर कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन एक तरह से अप्रोप्रिएट नहीं होता, क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या है, आप ये मान के चलिए मैं अभी बोल रहा हूँ, आप मेरे होठों को भाई देखने का मतलब ये थोड़ी कि आप उसे क्या ना पूरी अप्रोप्रिएट बिल्कुल वर्डिंग जान लोगे, उसे क्या ना हम उस एक उतनी गति भी होनी चाहिए, तो इसलिए कहीं ना कहीं वो अप्रोप्रिएट नहीं माना जाता। तो चलिए समय व्यर्थ न करते हुए इसकी कहानी समझते हैं पूरी। क्या है श्रवण बाधित बच्चों के बारे में, क्या है और श्रवण बाधित बच्चों के बारे में आपको चीज़ें जाननी चाहिए, क्योंकि आपका क्वेश्चन CTET इस तरह के क्वेश्चन पूछता है, एक श्रवण बाधित और एक दृष्टि बाधित। श्रवण बाधित विद्यार्थी, ठीक है, तो ये आपका है। यानी सबसे पहले हम समझते हैं श्रवण बाधित विद्यार्थी किसे माना जाता है। देखो, श्रवण बाधित वाले विद्यार्थियों के सफल समावेश को सुनिश्चित करने के लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए। एक तो पहले सारी चीज़ें छोड़ो, आ, पहले ये बता दूं मैं आपको कि श्रवण बाधित माना किसे जाता है। श्रवण बाधित माना जाता है श्रवण बाधित बालक लगभग पाँच फुट की दूरी पर हो, यानी कि हो रही सामान्य बातचीत को सुन पाने में कठिनाई महसूस करता है। क्या करता है, लिखिए श्रवण बाधित, फिर हम आगे चलेंगे। श्रवण, क्योंकि आपको पहले ही पता भी तो होना चाहिए क्या कहानी है इसकी। श्रवण बाधित बालक लगभग पाँच फुट फुट की दूरी पर हो रही सामान्य बातचीत को सुन पाने में कठिनाई महसूस। अब आपको पता चल गया कि श्रवण बाधित हम किसे मानेंगे। श्रवण बाधित क्या है, कठिनाई पाँच फुट का जो, या सॉरी पाँच फुट दूर से वो सुन नहीं पाता। अतः वो क्या करता है, दृष्टात्मक प्रस्तुतिकरण के द्वारा क्या करता है, सहजतापूर्ण अध्ययन करने पाने में वो माना जाता है। क्या करता है, जो उसे देखता है उसे ही क्या है वो समझ सकता है। सीधी बात यह है भाई, आपको मैंने आपको कई बार पढ़ा चुका है, यानी कि आँख नहीं है, आँख अगर व्यक्ति के पास आँख नहीं है तो वो क्या करेगा, कान का प्रयोग करेगा। ठीक है, कान का प्रयोग करेगा। अगर उसके पास कान नहीं है तो वो किसका प्रयोग करेगा, आँख का प्रयोग करेगा। ये चीज़ ध्यान रखना, अगर कान नहीं है आँख का प्रयोग करेगा, आँख नहीं है तो कान का प्रयोग करेगा। इस चीज़ को गांठ मार के रख लो, आप ये चीज़ समझ जाओगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट पेज पे आपको चीज़ें बताता हूँ। अब क्या है, श्रवण बाधित बालक जो होता है, विद्यार्थी जो होता है वाला विद्यार्थी के सफल समावेश को सुनिश्चित करने के लिए अध्यापक को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि वह मौखिक संप्रेषण दृष्टात्मक प्रस्तुतिकरण के साथ पूर्ण है या नहीं है। समझ में आई जो अभी हमने बात कही कि वह पाँच फुट से की दूरी से सुन पा रहा है, नहीं सुन पा रहा भाई। अगर वह सुन नहीं पाता तो वो क्या आएगा, दृष्टि उसमें सॉरी श्रवण बाधित विद्यार्थी में आपको आएगा। यानी सबसे पहले क्या करना चाहिए, टीचर को ये जानना चाहिए कि सबसे पहले क्या करना चाहिए। अब दूसरे पॉइंट में हम क्या करते हैं, अध्यापक को, टीचर को, को श्रवण बाधित वाले विद्यार्थी या विद्यार्थियों के सफल समावेशन को सुनिश्चित करने के लिए करने के लिए के लिए अध्यापक को ये सुनिश्चित करना चाहिए कि वो वो सुन भी पा रहा है कि नहीं सुन पा रहा। सुनिश्चित करने के लिए टीचर को यह जानना चाहिए कि वह श्रवण बाधित है कि नहीं। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया। अब क्या आएगा, अब आता है आपका जब कठिनाई महसूस हो गई उसे पता, यानी कि टीचर को पता लगा, ये पता लगा, फिर आता है अतः आखिरी में क्या करना चाहिए हमें, अतः छोटा सा टॉपिक है वैसे तो ये, अतः दृश्य आत्मक, यानी कि उसे क्या करना चाहिए, दृश्यात्मक प्रस्तुतिकरण होनी चाहिए हमें, यानी कि सारी चीज़ें उसे लिख के जानी है। यानी कि जैसे क्या है, कोई आप में श्रवण बाधित है व्यक्ति, तो क्या है वो जो लिखा हुआ, यानी कि जो मैं लिख रहा हूँ उसे पढ़ तो सकता है वो, तो ये सही चीज़ें द्वारा द्वारा सहजता पूर्ण अध्ययन कर पाएगा जब मौखिक सम एक मिनट संप्रेषण सुनने में अक्षम होने के कारण उनके उनके समावेशन में बाधा उत्पन्न करेंगे, जिससे उनका अधिगम प्रभावी होगा। क्या होगा? जिससे उनका अधिगम क्या होगा, जिससे उनका अधिगम प्रभावित होगा। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं आपको समझ में आना चाहिए। यानी कि आपको मैंने बता दिया था, यानी कि देखो ये, यानी कि ये नहीं है तो इससे वो ज्ञान की प्राप्ति करेगा, यानी कि इस से ज्ञान प्राप्त करेगा, यानी कि ईयर। ठीक है, और अगर ये नहीं है तो आईज से ज्ञान प्राप्त करेगा। ठीक है बच्चों, तो ये था आज का टॉपिक। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.